आचार्य श्री नमोस्तु। सुनीता जैन पंजाब से शंका कर रही हैं कि आज वर्तमान में समाज को जोड़ने का कार्य जो पहले संत लोग करते थे और आज संत लोग ही एक जगह इकट्ठा नहीं होना चाहते हैं, तो क्या धर्म ध्यान कराने का या समाज को जोड़ने का या धर्म प्रभावना के कार्य अब हो, हो सकेंगे? जब तक संत इकट्ठे नहीं होंगे तो क्या संभव है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
संत के इकट्ठे होने से धर्म की प्रभावना, थोड़ा सा इसमें मेरा विचार कुछ अलग है। संत के इकट्ठे होने से धर्म की प्रभावना होती है ऐसा नहीं है। संतों के विचार यदि एक हो जाएं और वो कहीं भी रहें तो धर्म की प्रभावना हो सकती है। बहुत बड़ा विचारणीय विषय है वर्तमान में कि संत जोड़ने का काम करते हैं और संत ही आज तोड़ने का काम करते हैं समाज को, जाति के माध्यम से, क्षेत्र के माध्यम से, किसी प्रकार के पंथ के माध्यम से, किसी प्रकार की क्रिया के माध्यम से। तो जातिवाद, समाजवाद, पंथवाद, क्षेत्रवाद, क्रियावाद, ये जो प्रारंभ हो रहा है उसमें किसकी देन है? यथा कथित कोई विद्वान, यथा कथित जो है कोई साधुगण, इनके माध्यम से बहुत घोर पाप हो रहा है। उन विद्वान, उन साधु संत, उन त्यागी वृत्तियों के माध्यम से बहुत बड़ा पाप हो रहा है जो समाज को तोड़ने का काम कर रहा है। उसे दोनों ही पक्षों को मजबूत रखना चाहिए। जो परंपराएं वर्तमान में चल रही हैं, दो परंपराएं चल रही हैं, उन दोनों परंपराओं का यथावत सम्मान होना चाहिए। किसी भी एक परंपरा को मजबूत करने के लिए दूसरी परंपरा का नाश करना और उसमें कोई किसी प्रकार की टिप्पणी देना, ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। हमें परंपरा से जो दो विधियां मिली हुई हैं उसको स्वीकारो और आगे बढ़ो। तो मैं ये कहता हूँ कि संत एक मंच में आके बैठेंगे तो प्रभावना होगी, ये एकता नहीं है। संत के विचार व्यापक हो जाएं, त्यागी वृत्तियों के विद्वानों के विचार व्यापक हो जाएं, और यदि व्यापक हो जाएंगे तो आप कहीं भी रहो, किसी स्थान में रहो, ना मिलो, कभी मत मिलो, ज़िंदगी में एक बार भी आमने सामने मत मिलो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप जहाँ भी रहें, आपके उपदेश जो हैं वो जिन शासन की प्रभावना के हों, वहाँ किसी का आरोप प्रत्यारोप वाले विचार आपके मुख से नहीं निकलना चाहिए। आपके मुख से माँ jinvani निकलना चाहिए। और किसी भी किसी की क्रिया को, इसको कभी धर्म को दक्षिण भारत का धर्म कह दो, कभी उत्तर भारत का धर्म कह दो, कभी एमपी का धर्म कह दो, तो कभी दिल्ली का धर्म कह दो, तो कभी बॉम्बे का धर्म कह दो, ये क्या है?
ये किसको बांटा जा रहा है? बोले दिल्ली के साधु अलग हैं, बॉम्बे के साधु अलग हैं, एमपी के अलग हैं, राजस्थान के अलग हैं, दक्षिण भारत संत अलग हैं। अरे भाई ये क्या बात है? महावीर स्वामी के सब अनुयायी हैं, महावीर स्वामी के सब भक्त हैं, सब नमोकार मंत्र पढ़ने वाले हैं, सभी दिगंबरत्व को मानने वाले हैं, वीतरागता धर्म में चलने वाले हैं। और हम क्षेत्र क्षेत्र के साधु कर दें, इस क्षेत्र के साधु, उस क्षेत्र के साधु, यहाँ के जाति के साधु, उस जाति के साधु, इसका पंथ उसका पंथ, ये सब बंटवारा जो किया जा रहा है, हमारी जो है विकृति, मानसिक विकृति है हमारी, और उस मानसिक विकृति का ही परिचय सामने दिखाई दे रहा है। टीवी आदि के माध्यम से जो इस प्रकार से कार्य चल रहा है, विद्वानों के द्वारा, त्यागी साधु संतों के द्वारा, ये बहुत घोर पाप हो रहा है। समाज को बांटने का जो काम चल रहा है, ये कहाँ जाकर के रुकेगा सोच भी नहीं सकते हैं। मुट्ठी भर समाज है और वह भी छितर वितर हो चुकी है, वह यहाँ वहाँ फैल चुकी है। अब वो आपके यहाँ पास नहीं आना चाहते, बोले यहाँ तो विवाद ही विवाद है, यहाँ जाओ तो विवाद, वहाँ जाओ तो विवाद, सब छोड़ो छाड़ो और सब कहीं योग में जा रहे हैं, कहीं ध्यान में जा रहे हैं, कहीं दूसरे धर्म में जा रहे हैं और वहाँ पे जाकर के वो खुश हो रहे हैं। तो ये हमारे द्वारा कहीं ना कहीं हानि हो रही है। इसे जितनी जल्दी रोका जाए रोक लिया जाए, अन्यथा ये सब मंदिर, ये धर्मशालाएं सब खाली रह जाएंगी और साधु संतों को विहार कराने वाले और आहार देने वाले लोगों की भी कमी हो जाएगी, क्योंकि वो सब धर्म से भ्रष्ट हो जाएंगे। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि संतवाद नहीं होना चाहिए। हम तो मात्र मोक्ष पंथी लोग हैं, मोक्ष के मार्ग में बढ़ने वाले हैं, उसी की ही बात हर जगह होना चाहिए।
आचार्य श्री नमोस्तु। अमिता जैन मुंबई से शंका कर रही हैं कि जो व्यवहार काल है वो समय घड़ी घंटा बताया गया है, क्या इससे जानते हैं या और कोई उपाय है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
व्यवहार काल, देखो काल दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चय काल और एक व्यवहार काल। प्रति समय जो परिणमन है वो निश्चय काल है वर्तना, और परिणाम आदि जो है वो व्यवहार काल है। जो गमनागमन आदि के माध्यम से, परिणाम के माध्यम से और अल्प बहुत आदि के माध्यम से जो ज्ञान होता है वो व्यवहार काल कहलाता है। देखा जाए तो काल का जो परिणमन है उसी के माध्यम से ही हमको ज्ञान होता है। लेकिन जो ये घड़ी, जैसे अपने हाथ में घड़ी पहनते हैं, ठीक है ना, तो इस घड़ी से हमको पता चलता है कि आधा घंटा, एक घंटा हो गया, पाँच घंटे हो गया। तो क्या इससे हमको क्या बोलते कि ज्ञान हो रहा है क्या? नहीं, ये तो अभिव्यक्ति करने वाली है। जैसे सूर्य है, सूर्य घूम रहा है, तो क्या सूर्य हमको दिन रात का ज्ञान करा रहा है क्या? नहीं, वो तो हमने ये देखा कि इतनी जो काल को वो बिताया उसने आकाश के प्रदेशों में, उसने कितनी देर में, कितने समय से समय में उसने परिणमन किया, उसके माध्यम से हमने घड़ी, घंटा, काल आदि समय निकाला है। एक घंटा, दो घंटा, एक दिवस, दो दिवस या महीना, मास, वर्ष जो भी निकाला है, ये सब हमने भले सूर्य के निमित्त से निकाला हो, उसकी चाल के निमित्त से निकाला हो या घड़ी से निकाला हो, लेकिन इन सब में जो निकालने का जो तरीका है उसमें कौन है, मेन कौन है, वो काल द्रव्य है। बिना काल द्रव्य के क्या हम सूर्य आदि से भी क्या बोलते समय निकाल सकते? नहीं। उसने कितने काल द्रव्यों को क्या किया, कितने समय में कितना पार किया, उससे ही ये सब निकलता है कि इस सूर्य ने इतनी परिक्रमा लगाई तो उस समय कितने काल प्रदेशों में वह पहुंचा और उसके पहुंचने में कितना समय लगा, कितना टाइम लगा, बस उसी से ही दिन रात घड़ी घंटा आदि ये सब निकलते हैं। इस प्रकार से ये व्यवहार काल कहलाता है, जो हम मोटे मोटे रूप से जान रहे हैं, एक मिनट, एक घंटा, एक दिवस, एक पक्ष आदि, एक महीना, मास, ये सब कुछ व्यवहार काल है। लेकिन प्रति समय जो सूर्य चल रहा है तो वहाँ प्रति समय जो है एक एक काल द्रव्य का परिणमन हो रहा है, वो हमारे ज्ञान का विषय नहीं बन पाता है। वही निश्चय काल है जो प्रति समय परिणमन है, वो निश्चय काल है, वो सर्वज्ञों के ज्ञान का विषय है, हमारे ज्ञान का विषय भी नहीं बन पाता। तो इस प्रकार से व्यवहार काल को समझने के लिए अनेक प्रकार के साधनों के माध्यम से व्यवहार काल को समझा जा सकता है।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र। पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से आप सभी की शंकाओं का नित्य समाधान आगम के अनुसार किया जा रहा है और ये इसका प्रसारण aadinath TV channel के माध्यम से हो रहा है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई भी शंका है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर बेझिझक भेज सकते हैं और आपकी शंका का समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से aadinath TV channel के माध्यम से किया जाएगा। तो आप हमें अपनी शंकाएं भेजें और पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से अपना समाधान पाएं और अपनी शंका का समाधान करें। जय जिनेन्द्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, वैदवाड़ा, दिल्ली के अंतर्गत खंडेलवाल दिगंबर जैन पंचायत, दिल्ली। जिनेन्द्र जैन नरपतिया अध्यक्ष, धीरज जैन कासलीवाल महामंत्री, विजय लोहाड़िया विक्की उपाध्यक्ष, गौरव पाटोदी मंत्री, विनोद पांड्या कोषाध्यक्ष।